Hello student, welcome to my channel Shravan lecturer. आज का ये वीडियो क्लास टेन हिंदी जितने भी स्टूडेंट दो हज़ार तेईस बोर्ड परीक्षा में पेपर देने वाले हैं, आज का ये वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में हम लोग हिंदी का सत्तर नंबर बिल्कुल पक्का करने वाले हैं। अगर आप इस वीडियो को देखोगे तो आपका पूरा हिंदी बिल्कुल खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। जितने भी स्टूडेंट सोलह फरवरी को हिंदी का पेपर देने वाले हैं, आज का ये वीडियो अगर आप लोग लास्ट तक देख लोगे तो आप लोग हिंदी में नब्बे परसेंट बहुत ही आसानी से ला सकते हो, क्योंकि ये वीडियो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका सत्तर नंबर बिल्कुल पक्का कर देगा। बस इतना पढ़ लीजिए जितना आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। पूरे हिंदी का सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर नया तो सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। देखो, सबसे पहले आप लोगों के बोर्ड एग्जाम की कॉपी में बीस मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को हिंदी गद्य के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नों को तैयार करना, ठीक है। हिंदी गद्य के जितने भी महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न है उसको तैयार कर लो, आपका फाइव मार्क्स बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, ठीक है। हिंदी आपका जो गद्य है उनके महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न, ठीक है, इसको मैंने ऑलरेडी पढ़ा रखा है। और ये जो है ना, मतलब ये ऐसा टॉपिक होता है, इसके लिए आप कम से कम तीस से चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखना पड़ेगा, ठीक है। और मैंने आप लोगों को साठ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक ही वीडियो में बताया है, तो अगर आप उसको देखोगे तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो हिंदी गद्य से आपका फाइव मार्क्स का आएगा। जैसे आप लोगों का चिंतामणि किसकी रचना है, अतीत के चलचित्र किसकी रचना है, ऐसा करके आपके आएंगे, ठीक है। तो आप लोग तैयार कर लेना। फिर हिंदी पद्य के महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न आपके आएंगे फाइव मार्क्स के, ठीक है। तो हिंदी पद्य के भी आप महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न तैयार कर लेना। हिंदी पद्य के आप लोग फाइव फाइव यानी कि टेन मार्क्स आपका क्या आएगा, टेन मार्क्स का आपका हिंदी गद्य और पद्य से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। पहले आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं था, लेकिन अब आप लोगों का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ चुका है, तो बहुत ज्यादा आसान है। ये सारे बहुत ज्यादा आसान होते हैं। अगर आप हिंदी को सही से पढ़ोगे ना तो ये चीजें आपको ऑटोमेटिक पता चलती चली जाएंगी, ठीक है। तो ये आप लोग दोनों तैयार कर लेना, इसका वीडियो मैं जल्द ही बना दूंगा और ऑलरेडी बना भी है, ठीक है। मैं आप लोगों को अभी जितने भी आपके गद्यांश इंपॉर्टेंट है, पद्यांश, जीवन परिचय एंड आप लोगों का निबंध, सब कुछ बताने वाला हूं, एक भी नहीं छूटेगा। तो सबसे पहले मैं ऑब्जेक्टिव की बात करता हूं, फिर आप लोगों को तीसरा तैयार करना रस छंद अलंकार। रस छंद अलंकार आपके बोर्ड एग्जाम में थ्री मार्क्स का आएगा। थ्री मार्क्स के रस छंद अलंकार, रस छंद अलंकार आपको पहचानना आना चाहिए, ताकि आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में थ्री मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आएगा तो आप लोग पूरा कर लो, ठीक है। तो रस छंद अलंकार पर भी वीडियो बनेगा। और उपसर्ग आपका वन मार्क्स का आएगा, ठीक है। वन मार्क्स का आपका उपसर्ग ऑब्जेक्टिव में आएगा, वन मार्क्स का ऑब्जेक्टिव आएगा उपसर्ग। तो उपसर्ग बहुत ज्यादा आसान होता है, आगे आप लोगों का जुड़ा रहता है उपसर्ग, तो आप लोगों को एक नंबर तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। एंड आप लोगों का प्रत्यय एक ही मार्क्स का आएगा, ठीक है, एक ही मार्क्स का प्रत्यय आएगा। तो इस पर भी वीडियो बन चुकी है, मतलब आपके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पर वीडियो बन चुकी है। अब जो आप लोगों को लिखना है, जो इंपॉर्टेंट है, वो अभी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। समास पर भी आप लोगों का वीडियो बना है, समास भी एक ही मार्क्स का आएगा। अगर आप ये चीजें तैयार करते हो ना तो हिंदी में आपका नाइंटी परसेंट आ जाएगा। और ये सब बहुत ज्यादा आसान होता है। अगर आप चार से पांच आप लोग प्रत्यय तैयार कर लो, छह से सात समास तैयार कर लो, तो आप लोगों का फिक्स हो जाएगा। बहुत ज्यादा आसान है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, ठीक है।
फिर आप लोगों का तत्सम एवं तद्भव भी एक ही मार्क्स का आएगा, तत्सम एवं तद्भव एक मार्क्स का, मतलब ये सारे ऑब्जेक्टिव में आएंगे एक एक नंबर का। तो अगर आप इन सारे को कंप्लीट कर लोगे तो आप लोगों का सब कुछ कंप्लीट हो जाएगा एक एक नंबर का, ठीक है। फिर आप लोगों का संधि आएगा, संधि भी एक ही मार्क्स का आएगा, संधि विच्छेद, संधि विच्छेद भी एक ही मार्क्स का आएगा, तो संधि विच्छेद भी आप लोग तैयार करना। शब्द रूप एंड धातु रूप ये भी एक एक मार्क्स का आएगा, तो मतलब कुल मिला के आपके ट्वेंटी मार्क्स के ऑब्जेक्टिव आएंगे, जिसको आप लोगों को मैंने पढ़ा रखा है, अगर नहीं देखा है तो देख लेना, ठीक है। ट्वेंटी मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। तो ये सबसे पहले आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार कर लेना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपके यहीं से आएंगे, इतने सारी चीजों से, रस, छंद, अलंकार, उपसर्ग, समास, संधि एंड आप लोगों का यहां से गद्य पद्य से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ये आप लोग तैयार कर लेना, ठीक है। अब मैं आप लोगों को जो आपका पचास नंबर का आप लोगों का लिखने के लिए आएगा वो मैं आप लोगों को बताता हूं। आप लोगों के जितने भी इंपॉर्टेंट है सब कुछ हम मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है। सबसे पहले हिंदी का आप लोगों को महत्वपूर्ण गद्यांश दो हज़ार तेईस बोर्ड एग्जाम में जितने भी स्टूडेंट सोलह फरवरी को पेपर देने वाले हैं, ठीक है। तो हिंदी के महत्वपूर्ण गद्यांश आपके दो चैप्टर हैं जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला मित्रता, आप लोगों ने अगर पेपर देखोगे प्रीवियस ईयर पेपर, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर, या फिर आप लोग मॉडल पेपर देखोगे, ठीक है, मॉडल पेपर, तो फिर आप लोगों को यहां से और यहां से देखने को मिलेगा, ठीक है। ममता चैप्टर से आप लोगों को देखने को मिलेगा। मैंने देखा है आपका जो मॉडल पेपर बोर्ड ने जारी किया उसका भी सॉल्यूशन लाऊंगा। तो ये मित्रता से एक लिया है, एक ममता से लिया है, मतलब यही दो चैप्टर ऐसे है ना जो बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग अगर ये दो चैप्टर तैयार कर लेते हो ना तो आप लोगों का ये छह मार्क्स का आएगा। कितने मार्क्स का? छह मार्क्स का आएगा। छह मार्क्स आपका बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, ये आपका कोई काट ही नहीं सकता छह नंबर, ठीक है। लिखना कैसे है, सबसे पहले आप लोग संदर्भ लिखना, ठीक है, संदर्भ, एंड फिर आप लोग प्रसंग लिखना, व्याख्या लिखना, बस आप लोगों का ये मार्क्स बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। तो ये दो चैप्टर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जितने स्टूडेंट नहीं जानते थे समझ लो कि आप लोगों को मित्रता चैप्टर तैयार कर लेना, ममता चैप्टर आपका छह नंबर फिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये एग्जामिनर भी नहीं काट सकता, अगर आप ये तैयार कर लोगे ना तो बोर्ड एग्जाम में आएगा और आप लिखकर आओगे, ये ध्यान रखना, क्योंकि ये मैं इसलिए बता दे रहा हूं कि आप लोग इस पर ज्यादा फोकस करो, अच्छे से पढ़ाई करो। तो सबसे पहले आप गद्यांश के लिए ये दो चैप्टर जरूर तैयार कर लेना बोर्ड एग्जाम में। आगे देखो आप लोगों का पद्यांश जो आता है, पद्यांश, संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, ठीक है, ये छह नंबर का आएगा पद्यांश। और पद्यांश के लिए आपके जो इंपॉर्टेंट चैप्टर है उसको मैं आप लोगों को बता देता हूं। पद्यांश के लिए आपका छह नंबर का ये फिक्स हो जाएगा, छह नंबर, ठीक है। सबसे पहले आपका पद चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो आप लोगों का, जिसके लेखक सूरदास जी हैं, ठीक है, सूरदास, और वो भी दोनों चैप्टर आप जानते रहेंगे, ममता चैप्टर और मित्रता। मित्रता के जो लेखक हैं वो कौन है आप लोगों का, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और ममता के जयशंकर प्रसाद, याद रखना, ठीक है। और हमारा पद है फिर धनुष भंग वन पथ पर, ये हमारा है बच्चों तुलसीदास जी का, किसका है, तुलसीदास जी का, ठीक है।
एंड ये दो दो चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भक्ति नीति बिहारी लाल का और ये स्वदेश प्रेम। ये चार ऐसे चैप्टर है ना जहां से आपके मतलब पद्यांश बिल्कुल फिक्स है और छह नंबर आपका आपका फिक्स है, छह मार्क्स आपके बिल्कुल फिक्स हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आप लोग तैयार कर लेना, पद चैप्टर, धनुष भंग वन पथ पर, भक्ति नीति, स्वदेश प्रेम, ये आप लोगों को चार चैप्टर तैयार करना है। अगर आप लोगों को पद में छह नंबर बिल्कुल फिक्स करना है, छह के छह मार्क्स, तो आप लोगों को ये चैप्टर अच्छे से तैयार करना है, ठीक है। इसमें आपके जितने भी इंपॉर्टेंट हैं सबको देख लो, आप लोग कोई भी गाइड में भी देख सकते हो, ठीक है, या फिर आप लोग अपने प्रीवियस पेपर, मॉडल पेपर यहां से भी देख सकते हो। सारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैंने बताया है। इसी चैप्टर से हर साल बोर्ड एग्जाम में आता है, तो दो हज़ार तेईस बोर्ड एग्जाम में जितने भी बच्चे पेपर देने वाले हैं सोलह फरवरी को यही देखने को मिलेगा, ठीक है। अब देखो हम लोग देखेंगे जीवन परिचय। जीवन परिचय लेखक तथा कवि का जीवन परिचय, ठीक है। लेखक तथा कवि के जीवन परिचय में आपको किसका किसका पढ़ना है बच्चों, लेखक तथा कवि का जीवन परिचय। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूं, ये हमारे हैं लेखक, ठीक है। लेखक लेखक में आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद जी का तैयार करना है, ठीक है। ये दो चीज आप तैयार कर लो, दो ही, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद जी का, ठीक है। ये आप लोगों का फाइव मार्क्स का आएगा। कितने मार्क्स का? फाइव मार्क्स का। और आप लोगों को इनकी रचनाएं भी तैयार कर लेना है, रचनाएं भी साथ में तैयार करना याद रखना। तो अगर आप ये दोनों तैयार कर लेते हो ना तो आप लोगों का बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, आप लोगों का ये फाइव मार्क्स, ठीक है। ये फाइव मार्क्स आपका बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, कोई नहीं रोक सकता। अगर आप लोग ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल और जयशंकर प्रसाद जी का तैयार करें तो ये हमारे लेखक का जीवन परिचय है। और कवि में आप लोगों को इन तीनों को तैयार करना है। ये हमारे कवि हैं, कौन है? कवि हैं। पहला सूरदास जी, सूरदास जी का तैयार करना मैंने सबको पढ़ा रखा है बच्चों, सबको, चाहे आपका सूरदास जी हो, तुलसीदास जी हो, चाहे आपके जयशंकर प्रसाद जी हो, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हो, सबको पढ़ा रखा है। तो सूरदास जी का आप लोग पढ़ लेना, एंड तुलसीदास जी का और महादेवी वर्मा का, इन तीनों का आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। इन तीनों का जीवन परिचय सबसे पहले आप लोग सूरदास जी का पढ़ना, तुलसीदास जी का, महादेवी वर्मा का, ये तीन आपके कवि का जीवन परिचय है। लेखक के जीवन परिचय में आपको आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जयशंकर प्रसाद जी का पढ़ना है, ठीक है। अब आपके ये पांच जीवन परिचय आपके बच्चों टेन मार्क्स फिक्स करा सकते हैं। कितने? टेन मार्क्स आपके फिक्स करा सकते हैं, ठीक है। तो ये दस नंबर आपका फिक्स हो जाएगा, कोई नहीं रोक सकता। अगर आप ये पांच जीवन परिचय देखो, अभी आपके पास बहुत समय है, बस दस दिन में आप पूरी हिंदी खत्म कर सकते हो। अगर आप टारगेट बना लो ना तो दस दिन में आपका पूरी हिंदी खत्म हो जाएगा। पूरे मॉडल पेपर का सॉल्यूशन मैं आप लोगों को लाऊंगा, पूरा वायरल पेपर का सॉल्यूशन लाऊंगा, पूरा आप लोगों को रिवाइज कराऊंगा, पूरा हिंदी पढ़ाऊंगा, मैराथन वीडियोज भी आएगा। पहले जितने भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए ना, सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि पूरी हिंदी ऑल सब्जेक्ट की तैयारी कराई जाएगी, ठीक है। बोर्ड एग्जाम को पूरा आप लोगों को नाइंटी परसेंट दिलाया जाएगा, बस आप लोग अच्छे से तैयारी करो। तो ये पांच जीवन परिचय आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। लेखक और कवि दोनों का मिलाकर आपको लेखक में दो जीवन परिचय, कवि में तीन जीवन परिचय पढ़ना है, ठीक है। अब श्लोक आता है आपके बोर्ड एग्जाम में, एक श्लोक जो प्रश्न पत्र में ना हो, जो प्रश्न पत्र में ना हो उसी श्लोक को लिखना है। तो मैं आप लोगों को दो ऐसे श्लोक बता देता हूं जो एक दो रहेगा, लेकिन आपको दो से तीन श्लोक तैयार कर लेना है, ठीक है। मैं आपको सरल सरल और काफी अच्छे अच्छे श्लोक बता देता हूं। पहला, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भागा भवेत्। ये हमारा वेरी इंपॉर्टेंट है बच्चों, वेरी इंपॉर्टेंट हमारा श्लोक है, याद रखना। बोर्ड एग्जाम में आए लिख कर आना, छोड़ कर मत आना, ठीक है। मैं आपको जितना बता रहा हूं उतना आप लोग करके आना, ये सारा आपको लिख कर आना है, क्योंकि ये श्लोक बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप बोर्ड एग्जाम में लिख कर आओगे ना तो कोई नहीं काट सकता। तो ये एक श्लोक हमारा है जो कि आप लोगों का है, आप लोगों का जो प्रश्न पत्र में ना हो तो ये आप लोग लिख देना। सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुर्भागा भवेत्, ठीक है। एंड दूसरा जो आप लोगों को तैयार कर लेना है वो कौन सा है, बंधनम मरणम वप जयो यप पराजया एंड उभयत्र समो वीरा वीर भावे ही वीरता, ठीक है। तो ये भी आप लोग तैयार करना, मतलब ये दो श्लोक ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपका संस्कृत पद्यांश के लिए भी। तो आप लोगों को मैंने श्लोक भी बता दिया जो इंपॉर्टेंट गद्यांश पद्यांश के लिए चैप्टर थे, और आप लोगों का लेखक कवि सबका जीवन परिचय बता दिया। ऐसे अगर आप तैयार करोगे तो नब्बे परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता। अभी हम लोग और भी चीजें देखेंगे जो बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पूरी हिंदी की तैयारी आप अच्छे से करके जाना, क्योंकि हिंदी में अगर आप अच्छे से आप करके आए, अपना इंप्रेशन अच्छा रहेगा, आप लोग अच्छे से करके आओगे ना तो हर एक सब्जेक्ट अच्छा जाएगा, ठीक है। तो आप लोग ये अच्छे से पढ़ लेना, फिर हम लोग देखते हैं आगे। अब बच्चों हमारा आता है निम्नलिखित में से संस्कृत में उत्तर दो। आपका ये चार मार्क्स का हो गया, मतलब यार फोर मार्क्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, फोर मार्क्स। तो मैं आपको पूरा जितने आपके बुक में से ये चार मार्क्स आपका मैं इसी टाइम फिक्स करा देता हूं कि आपका बिल्कुल फिक्स ही हो जाए, कोई नहीं काट सकता। मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट एक ही साथ बता देता हूं, आंसर क्वेश्चन दोनों, क्वेश्चन भी बताऊंगा आंसर भी बताऊंगा, ठीक है। सारा आप लोगों का इसी में फिक्स हो जाएगा, याद रखना, बोर्ड एग्जाम में लिख कर आना, छोड़कर नहीं आना, ठीक है। सबसे पहला, कुत्र मरणम मंगलम भवति, कुत्र मरणम मंगलम भवति, तो वाराणसी हम आप लोगों का मरणम मंगलम भवति, ठीक है, वहां वाराणसी लिख देना, एक एक शब्द में देना, ज्यादा बड़ा नहीं देना, ठीक है। तो वाराणसी। अगला है वाराणसी नगरी कुत्र स्थिता, वाराणसी नगरी कहां स्थित थी, तो वाराणसी नगरी गंगा कूले स्थिता अस्ति। जो वाराणसी नगरी है वो गंगा कूले स्थिता अस्ति, गंगा कूले पर स्थित थी, ठीक है। ये ये जितना मैं आपको बता रहा हूं ये सारे बोर्ड एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, छोड़कर मत आना। अगर बोर्ड एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाना है छोड़कर मत आना, यही सब आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगर आप बोर्ड एग्जाम में लिख कर आओगे तो फिर आप लोग यही सब आपको बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। चार मार्क्स आपका यहीं से फिक्स हो जाएगा। अभी वीरा केन पूज्यते, वीरा वीरण पूज्यते, ठीक है, एक एक शब्द में देना है कि वीरा केन पूज्यते, वीरा वीरण पूज्यते, और ये तो हर साल बोर्ड एग्जाम में आता ही है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है पुरु राजा केन सह युद्धम आक्रोति, पुरु राजा केन सह युद्धम आक्रोत, तो पुरु राजा अलछेंद्र सह युद्धम आक्रोत, ठीक है। ये सारे जितने इंपॉर्टेंट है मैं एक ही साथ बता दे रहा हूं, ठीक है, इसके बाद नहीं बताऊंगा, आप लोग ये सारा कंप्लीट कर लेना जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। अगला है पदेन बिना किम दूरम यति, पदेन बिना पत्रम दूरम यति, पदेन मतलब बिना पैर के कौन दूर तक जा सकता है, तो पत्र जो है पत्र वो बिना पैर के दूर तक जा सकता है, तो पदेन बिना पत्रम दूरम भवति।
ज्ञानम कुत्र संभवति, ठीक है, तो ज्ञानम सर्वत्र संभवति, मतलब ज्ञान से क्या क्या संभव है, ज्ञान से सब कुछ संभव है, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट एक ही साथ बता रहा हूं, जो आप लोग बोर्ड एग्जाम में लिख कर आना, छोड़कर मत आना, ये सब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सेवन नंबर चंद्रशेखरा का आसीत, चंद्रशेखरा कौन था? तो चंद्रशेखरा प्रसिद्ध क्रांतिकारी देशभक्ता आसीत, ठीक है। ये तो बहुत ज्यादा आसान है, आपको पता होगा ऑलरेडी। एंड भारतीय संस्कृति मूलम किम अस्ति, तो विश्व सृष्टा ईश्वर एक एवं इत भारतीय संस्कृति मूलम अस्ति। भारतीय संस्कृति जो मूल है वो जिन्होंने विश्व की पूरी सृष्टि की है, रचना की है, वो है, ठीक है, ईश्वर। और विश्व सृष्टा का, तो विश्व सृष्टा ईश्वर एक अस्ति, ठीक है, तो विश्व की जो सृष्टि की है वो ईश्वर है, ईश्वर है, ठीक है। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया ना। ये सारे आपके नौ हैं, नौ जो वेरी इंपॉर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में आपको लिख कर आना है, छोड़कर नहीं आना। यहीं से आएंगे क्योंकि ये आपका पूरे बुक का है, ठीक है। अब आपको इससे बाहर नहीं देखने को मिलेगा, अगर आप बुक भी उठा लोगे, ठीक है, तो आप लोग ये सारा तैयार करें ना, ठीक है, आप लोगों का फोर मार्क्स फिक्स हो जाएगा। फिर आप लोग देखो आगे, आगे आप लोगों को जो तैयार करना है वो है हिंदी संस्कृत गद्यांश पद्यांश। जो हिंदी संस्कृत के आपके महत्वपूर्ण गद्यांश पद्यांश बोर्ड एग्जाम में आपकी बार अलग अलग आएगा। फाइव मार्क्स का हिंदी गद्य का आएगा, फाइव ही मार्क्स का हिंदी पद्य का आएगा, इसलिए मैंने टेन मार्क्स लिखा है, ठीक है। टेन मार्क्स आपका बिल्कुल फिक्स हो जाएगा, अगर आप बोर्ड एग्जाम में लिख कर आओगे कोई नहीं काट सकता। पहला वाराणसी चैप्टर आप लोगों के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वाराणसी चैप्टर से हर साल बोर्ड एग्जाम में आता है, आप लोग देख लेना, मॉडल पेपर, प्रीवियस पेपर हर साल का, ठीक है। ऐसे ही मैंने जब अगले साल बच्चों को बताया था, इससे पहले जो पेपर दिए थे बच्चे पढ़कर पचानवे परसेंट तक लाए हैं, ठीक है, मतलब हिंदी में पचानवे परसेंट, नब्बे परसेंट, बानवे परसेंट, सत्तानवे परसेंट ऐसे लाए हैं। क्योंकि मैं लास्ट में मैराथन वीडियोज भी लाऊंगा और अभी मैं आप लोगों को वो चीजें बता रहा हूं, ये वरदान है, अगर आप इनको कंप्लीट कर लोगे तो फिर कुछ नहीं रह जाएगा, आपका सारा हिंदी खत्म हो जाएगा। इसलिए मैं अभी आप लोगों के लिए इतना इंपॉर्टेंट वीडियो लाया हूं, ठीक है। और आप लोगों का वीरा वीरण पूज्यते ये भी चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और आप लोगों का भारतीय संस्कृति चैप्टर ये भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये आप लोग संस्कृत का गद्यांश पद्यांश के लिए महत्वपूर्ण चैप्टर मैंने बता दिया, कंप्लीट कर लेना, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा जो आप लोगों का निबंध है जो आता है इस बोर्ड एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण। पहला प्रदूषण की समस्या तथा समाधान, बोर्ड एग्जाम के लिए सबसे स्पेशल निबंध बोर्ड एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। आप लोग तैयार करें ना प्रदूषण की समस्या तथा समाधान पर। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पर भी निबंध बहुत ज्यादा आता है, ठीक है, आप लोगों का इसी पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है तो आ सकता है। बेरोजगारी की समस्या पर भी निबंध तैयार कर लो बच्चों, बेरोजगारी की समस्या भी बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। भ्रष्टाचार एक समस्या, जो भ्रष्टाचार एक समस्या है उस पर भी निबंध बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। एंड विज्ञान वरदान है अभिशाप, तो ये पांच ऐसे निबंध हैं जो आपको इसमें से दो तीन निबंध सोलह फरवरी को हिंदी में देखने को मिलेगा क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, ठीक है। लास्ट में मैं आप लोगों को बताऊंगा खंड काव्य, जिसकी वीडियो कल आप लोगों को मिल जाएगी, खंड काव्य, ठीक है। खंड काव्य हर एक जिले का अलग अलग होता है, मैंने बता रखा है, ठीक है। आप लोग जो भी आपके टीचर से पूछ सकते हो, स्कूल टीचर से, सर हमें कौन सा खंड काव्य तैयार करना है। वैसे हमारी इधर ज्योति जवाहर खंड काव्य है, ठीक है।
जितने जगह ज्योति जवाहर खंड काव्य फटाफट कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए ही था, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में मैंने आप लोगों को पूरा हिंदी का निचोड़ बता दिया। अगर आप इन सारी चीजों को पढ़ लेते हो तो बोर्ड एग्जाम में आप नब्बे परसेंट आसानी से ला सकते हो हिंदी में, ठीक है। तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना, क्योंकि ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को जानना जरूरी है। फिर मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का भी वीडियो हर एक सब्जेक्ट का लाऊंगा, ठीक है। तो आज के इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर चैनल पर ना तो सब्सक्राइब कर लेना। हम लोग मिलेंगे एक और इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।